पूर्व भारतीय कप्तान ms dhoni की एक बार फिर से भारतीय टीम में वापसी की तैयारियां शुरू हो गई है। तमाम रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही भारतीय cricket control board BCCI Dhoni को टीम के साथ स्थायी रूप से काम करने के लिए न्योता भेजने वाली है। ऐसा माना जा रहा है कि अगले इंडियन प्रीमियर लीग सीजन के बाद धोनी क्रिकेट से संन्यास लेंगे और BCCI इस मौके को किसी हाल में गंवाना नहीं चाहती। धोनी का भारतीय टीम के साथ काम कुछ अलग तरीके का होगा। उन्हें केवल टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी सौंपी जा सकती है, उससे भी कुछ चुनिंदा खिलाड़ियों के साथ उन्हें काम करना होगा। कुल मिलाकर उनका काम डायरेक्टर ऑफ क्रिकेट जैसा होगा। पिछले साल के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए धोनी को भारतीय टीम का मेंटोर बनाया गया था, लेकिन टीम पहले राउंड से बाहर हुई थी। हालांकि ये साफ है कि यदि किसी को एक या दो हफ्ते का समय मिलेगा तो वह किसी टीम को बदल नहीं सकता। यदि धोनी को स्थायी पद मिला तो निश्चित रूप से वह टीम की दिशा को बदल सकते हैं। वर्तमान समय में काफ़ी ज़्यादा क्रिकेट खेली जा रही है और खिलाड़ी तीनों फॉर्मेट में खेलने से परहेज करते दिख रहे हैं। यदि किसी टीम के पास तीनों फॉर्मेट के लिए एक हेड कोच है तो उसके पास कोई विकल्प नहीं बचता। BCCI इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए rahul dravid का भार कम करना चाहती है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में धोनी की समझ काफ़ी अधिक है और बोर्ड उसका इस्तेमाल करना चाहती है। धोनी को इंटरनेशनल क्रिकेट के सबसे बेहतरीन ब्रेन के तौर पर जाना जाता है। धोनी के कप्तान रहते हुए ही भारत दुनिया की सबसे बेहतरीन क्रिकेट टीम होने का दम भर पाया था। धोनी की अगुवाई में भारत ने T twenty world cup, one day world cup और चैंपियंस ट्रॉफी जैसे खिताब जीते। इतना ही नहीं, उनकी कप्तानी में ही team india टेस्ट रैंकिंग में पहली बार नंबर वन टीम बनी थी। BCCI को उम्मीद है कि धोनी को बड़ी जिम्मेदारी संभालने के बाद भारत का खिताब का सूखा खत्म हो सकता है।